गाउ में रहकर ये समझ में नहीं आता है कि गाउ में ऐसा कौन सा बिजनेस सुरू करें जो अच्छा चलें और भरपूर लाब दें आप गाउ में लो बजट में किसी स्मॉल बिजनेस को सुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है बिजनेस मंता चैनल के मात्यम से ग्रामिन बिजनेस के अंतरगर गाउ में किये जाने वाले ऐसे बिजनेस के बारे में जानकरी देते हैं जिसे लो बजट में गाउ में आसानी से सुरू किया जा सके उन बिजनेस के बारे में जानना चाते है तो वीडियो में हमारे साथ अंतक बने रहे Hello friends, बिजनेस मनता यूटूब चैनले पर आपका स्वागत है गाऊ में ऐसे बहुत से बिजनेस हैं, जिनें बहुत यह आअसानी से किये जा सकते हैं यहां हम गाउं में किये जाने वाले क्रसी से संबंदित पांच small business के बारे में जानकरी दे रहे हैं जिनें आप गाउं या सहर में रहका आसानी से कर सकते हैं पहला है क्रसी Consultancy क्रसी Consultancy यानि क्यती के बारे में जानकरी देना खेती के प्रति लोगों का लगाव बढ़ रहा है गाव में क्रसी तो करना चाते हैं लेकिन उनके सामने समस्या आती है कि कौन से फसल की खेती करें कौन सी फसल की खेती कप करें और सबसे बड़ी समस्या उसे कैसे करें इन बातों की जानकरी के लिए इन सब बातों की जानकरी के लिए वे ऐसे लोगों की तलास करते हैं जिसे इसके बारे में अच्छा नौलेज हो यदि आपको खेती के बारे में अच्छा नौलेज है तो क्रसी कंसल्टेंसी का विजनेस सुरू कर सकते हैं क्रसी कंसल्टेंसी लेने वाले कस्टमर्स से आप फीज ले सकते हैं, सुरू सुरू में आप कम फीज पर इसे सुरू करें, डिमांड बढ़ जाने पर फीज बढ़ा सकते हैं दूसरा विजनेस है कैक्टेस प्लांट नर्सरी कैक्टेस प्लांट नर्सरी सुनका मन में ये बात आ रही होगी कि कैक्टेस कौन खरीटता होगा क्योंकि कैक्टेस प्लांट का इस्तेमाल घरों में सजावत के तौर पर किया जाता है जिसकी बजह से आज के समय में कैक्टस प्लान की डिमांड तेजी से बढ़ रही है हजारों प्रकार के कैक्टस पाई जाते हैं लेकिन मार्केट में बिसेस और दुल्लब किसमे के कैक्टस प्लान काफी महंगे दामों में भिक रहे हैं आप भी दुल्लब किसमे के कैक्टस प्लान की नरसरी कर सकते हैं बोनसाई प्लान का बिजनेस कम निवेस में सुरू क्या जाने वाला बोनसाई प्लान का बिजनेस काफी मुनापर देने वाला बिजनेस है यदि आपको bonsai plant तयार करना आता है तो अच्छी बात है नहीं आता है तो आप market से bonsai plant खरीद कर लाए और इसकी marketing करें आज के समय में bonsai plant की काफी demand है bonsai plant का कोई निश्चित rate नहीं होता है customer की रूची और हैसियत को देखका मन चाहे rate पर इसे बेज सकते है अच्छे photograph के साथ इसे online e-commerce website पर listing करके भी अच्छी कमाई की जा सकती है good luck bamboo good luck bamboo की demand भी market में बहुत है इसकी कीमत इंच के हिसाब से तै होती है काफी कम पैसों में घर के छोटे से हिस्से से good luck bamboo का business सुरू किया जा सकता है online इसके थोक और retail के खरीदार मिल जाएंगे गाउ में आप मिट्टी जाच केंदर सुरू कर सकते है गाउ में मिट्टी जाच केंदर की मांग अब बढ़ने लगी है लोग मिट्टी जाच के महत्व को समझने लगे है ऐसे में गाव में मिटी जाच के इंदर सुरू करना एक लापदाएक बिजनेस बन गया है इसे सुरू करने के लिए आपको मिटी जाच की मसीन लेनी होगी मिटी जाच मसीन जहां से खरीदेंगे वहीं से आपको इसकी ट्रेणिंग भी मिल जाएगी फ्रेंट्स हमें आसा है आपको गाउं में रहकर किये जानने वाले बिजनेस के बारे में दी गई जानकरी पसंद आई होगी इसे like वा शेयर करें इस तरह के नए बिजनेस आइडिया के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्क्राइब करें साथ मैं घंटी के निसान को दवाना ना भूले आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी Goodbye, Take Care